तो बच्चों एग्जाम्पल हमारे चल रहे थे किसके, conservation of momentum में हमने लिया था किसका, बम ब्लास्ट का। हमने सबसे पहले बम को कितने दो फ्रेगमेंट्स में डिवाइड किया था और उसके हमने रिजल्ट आपको डिस्कस किए। उस रिजल्ट में आपके दिमाग के अंदर में कन्फ्यूजन आ गया था। क्या आ गया था कि sir why the lighter part have more kinetic energy, ठीक है, then the heavier part. हल्के वाले पार्ट के, की काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा क्यों होगी, भारी वाले पार्ट की काइनेटिक एनर्जी कम क्यों होगी, हल्का वाला पार्ट ज़्यादा नुकसान क्यों पहुंचाएगा, भारी वाला पार्ट कम नुकसान क्यों पहुंचाएगा। उसको बाद में हमने आपको क्लियर कर दिया किससे, firing of bullet from gun. वहाँ पर भी एक पार्ट बहुत ज़्यादा भारी होता है और दूसरा पार्ट हल्का होता है। आप ज़रा देखते हो हल्के पार्ट के पास काम करने की क्षमता, ability to do work more होती है, उसकी एनर्जी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो अब हम आते हैं वापस हम बम ब्लास्ट वाले एग्जाम्पल पर, जिसमें हम क्या लेंगे अपने पास कि the bomb is divided into three fragments. Physics के अंदर में हमारे जो बम है वो तीन फ्रेगमेंट से ज़्यादा में डिवाइड होंगे ही नहीं, कोई क्वेश्चन ही नहीं आया। मुझे थर्टी वन ईयर्स हो गए पढ़ाते हुए, मैंने आज तक एक क्वेश्चन नहीं देखा जिसके अंदर मैं बम को चार पार्ट में डिवाइड किया है। अरे कोई क्वेश्चन क्लास में कुछ भी करा दो, किसी भी एग्जाम में नहीं आया, किसी भी एग्जाम में नहीं आया। आईआईटी देख लो, पहले किसी ज़माने में ए I triple E होती थी उसमें देख लो, कभी एम्स के एग्जाम होते थे उसमें देख लो, बी एच यू के एग्जाम होते थे उसमें देख लो। अब तो एग्जाम ही दो रह गए अपने पास, जेई और NEET. कभी नहीं आया। तो चार पार्ट में तो डिवाइड ही नहीं करना अपने को, अपने को तो तीन पार्ट में डिवाइड करना है, ठीक है। तो अब हम बम को क्या करेंगे, तीन पार्ट में डिवाइड करने जाएंगे। और उसमें भी क्या देखते हो आप, bomb is initially at rest, ठीक। तो पी आई जीरो है, पी आई जीरो है और तीन फ्रेगमेंट्स में डिवाइड हो रहा है। There is no external force, therefore P I is equal to P F, ठीक। बम ब्लास्ट होके कितने तीन फ्रेगमेंट हो रहे हैं, एक का मास एम वन है, दूसरे का मास एम टू है, तीसरे का मास एम थ्री है। एक कोई we one velocity से चल रहा है, एक कोई we to velocity से चल रहा है और एक कोई we three velocity से चल रहा है, ठीक है। अब ये कौन सी डायरेक्शन में चलेंगे और कैसे चलेंगे, हम उसके बारे में बात कर लें अपने आप से। Since there is no external force, therefore P I is equal to P F and again the P I is zero, therefore P F must be zero. P F final momentum of bomb, bomb का फाइनल momentum की कितना होगा, तो the final momentum of the bomb that is zero, वो किसके बराबर होगा, the final momentum of the first fragment plus final momentum of the second fragment plus final momentum of the third fragment.
Final momentum of the first fragment is equal to vector P1F, final momentum of the second fragment is equal to vector P2F, and final momentum of the third fragment is equal to vector P3F. So vector P1F plus vector P2F vector plus P3F is equal to 0 because the final momentum is equal to 0. अब क्या देख रहे हो, वेक्टर P3F किसके बराबर होगा, तो P1F और P2F को अदर साइड में ले जाओ, तो vector P3F is equal to क्या हो जाएगा, minus of sum of P1F and P2F। तो जो थर्ड फ्रेगमेंट होगा उसका momentum हरदम किसी दो फ्रेगमेंट्स के वेक्टर सम के अपोजिट डायरेक्शन में होगा। क्यों? कि तीनों का मिलकर कितना होना चाहिए, जीरो। कोई से भी फ्रेगमेंट को ले लो, किसी को भी थर्ड फ्रेगमेंट ले लो, तो वो थर्ड फ्रेगमेंट का जो momentum होगा वह किसी दो फ्रेगमेंट्स के मोमेंटम्स के वेक्टर सम के अपोजिट डायरेक्शन में होगा। डायग्राम में देख लो, बना रखा हमने अपने पास, क्या बना रखा है कि एक तरह के अंदर मैंने P1F बना रखा है, P2F बना रखा है, P1F और P2F का हमने वेक्टर सम किया, उसी के बराबर मैग्नीट्यूड में और अपोजिट डायरेक्शन में हमने किसको बना रखा है, P3F को बना रखा है। ठीक है, तो P3F का जो थर्ड फ्रेगमेंट है उसके फाइनल momentum का मैग्नीट्यूड कितना होगा, तो magnitude of momentum of third fragment P3F is equal to क्या हो जाएगा, वेक्टर सम कर लो, तो वेक्टर सम का मैग्नीट्यूड कितना होता है, under root of P1F square plus P2F square plus twice of P1F P2F into cos theta. Theta is the angle between the momentas of the first two fragments, P1F और P2F के बीच में एंगल कितने का है, दैट इज थीटा। आई बात समझ में? ये चीज हो गई। तो ये बड़ी आसान सी बात है। आपको एंगल निकालने को कह देंगे तो एंगल भी निकाल देना, आपने momentum निकालने को कहा momentum निकाल दिया अपने पास, मैग्नीट्यूड बता दिया, आपने उनकी मास दे दोगे तो हम वेलोसिटी निकाल देंगे। जैसे हमें momentum पता चल गए वैसे हम उनकी एनर्जी निकाल देंगे, एनर्जी बता देंगे कि साहब पहले फ्रेगमेंट की एनर्जी कितनी होगी, अरे फर्स्ट फ्रेगमेंट की एनर्जी कितनी होगी, half M one into V one square, दूसरे फ्रेगमेंट की एनर्जी कितनी होगी, half M two into V two square, तीसरे फ्रेगमेंट की एनर्जी कितनी होगी, half M three into V three square. ठीक है, तो आप एनर्जी कह दोगे तो हम एनर्जी निकाल लेंगे। ठीक है, अब सुनो, इस मैथमेटिक्स को और आसान करने के लिए क्या बताते हैं आपको, जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें बम ब्लास्ट होता है और तीन फ्रेगमेंट से आपको फाइनली मिलते हैं, उनमें किन्हीं दो फ्रेगमेंट्स को एक दूसरे के परपेंडिकुलर चला देते हैं।
ठीक है, जैसे ही आपने परपेंडिकुलर चलाया, जैसे ही अपने पास फर्स्ट फ्रेगमेंट और सेकंड फ्रेगमेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर चल रहे हैं, इसका मतलब वेक्टर पी वन एफ और वेक्टर पी टू एफ के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री। इसका मतलब थीटा कितना है, 90 डिग्री। तो थर्ड फ्रेगमेंट, थर्ड फ्रेगमेंट जो किसके बराबर है, तो थर्ड फ्रेगमेंट का जो momentum है वेक्टर पी थ्री एफ है वो किसके बराबर है, minus of sum of vector P one F and vector P two F. तो अब पी थ्री एफ का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, under root of P one F square plus P two F square plus, अरे थर्ड टर्म तो जीरो हो गई। क्यों जीरो गई, because theta is equal to 90 degree, cos 90 degree is equal to 0, two P one F into P two F into cos 90 degree, वो जीरो हो गई, थर्ड टर्म जीरो हो गई। थर्ड टर्म जीरो होती क्या देखा अपने पास कि जो थर्ड फ्रेगमेंट है उसका momentum कितना हो गया, under root of P one F square plus P two F square. अब ये दोनों momentum एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, दोनों का फाइनल momentum कितना, दोनों के momentum का सब पी वन एफ और पी टू एफ का सम होगा, वो कौन सी डायरेक्शन में होगा, और उसी के अपोजिट डायरेक्शन में कौन होगा, पी थ्री एफ होगा। आप इन एंगल को निकाल लीजिए, एंगल निकालने के बाद में आप ये बता सकते हैं कि जो थर्ड फ्रेगमेंट है वो फर्स्ट फ्रेगमेंट के साथ कितने एंगल पर जाएगा, जो थर्ड फ्रेगमेंट है वह सेकंड फ्रेगमेंट के साथ कितने एंगल पर जाएगा। आप दोनों ही बात बता सकते हैं। हाँ, फर्स्ट और सेकंड फ्रेगमेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर जा ही रहे हैं, तो आप उनके दोनों के मैग्नीट्यूड्स को देख के आप ये बता सकते हो कि उन दोनों का रिजल्टेंट कौन सी डायरेक्शन में होगा, उन दोनों के रिजल्टेंट के अपोजिट डायरेक्शन में कौन होगा, पी थ्री एफ। तो जैसे ही वो आपको एंगल पता चला वैसे ही आप पी थ्री एफ का पी वन एफ के साथ एंगल और पी थ्री एफ का पी टू एफ के साथ एंगल बता सकते हो। तो ये बड़ी सिंपल से केसेज आते हैं जिनके अंदर में आपसे ज़्यादातर आपसे एंगल पूछ लेंगे, उसका मैग्नीट्यूड पूछ लेंगे, या कई बार आपको सिचुएशंस बता देंगे कि बताइए कि कौन सी सिचुएशन पॉसिबल है, कौन सी सिचुएशन पॉसिबल नहीं है। आपको करना क्या है, आपको यही करना है कि आप ज़रा देखिएगा कि इनिशियल momentum कौन सी डायरेक्शन में, इन जनरल आपको इनिशियल momentum जीरो दिया रहेगा, तो इसलिए जो फ्रेगमेंट्स आएंगे उनके फाइनल momentum का जो सम है वो आपको जीरो करना है और जीरो होना चाहिए, ऐसा है। हुई बात क्लियर? तो बच्चों ये आपके एग्जाम्पल्स आ गए किसके और conservation of momentum के। ठीक है, चलिए एक एग्जाम्पल और हम आपको देंगे जिसको हम नाम देते हैं बैलिस्टिक पेंडुलम।